Hello friends, welcome to Modulation. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आपके सेमेस्टर एग्जाम के लिए जो communication skills है ये आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है और आप सभी को ये एग्जाम देना है। At the same time the examination is knocking at the door and you do not have the option to not open the door. ठीक है, आपको एग्जाम देना ही पड़ेगा। और जैसा कि आपके सिलेबस में, communication skills के सिलेबस में दो चैप्टर्स आ रहे हैं, यूनिट वन और यूनिट टू। ठीक है, यूनिट वन क्या है? communication skills. ठीक है, और यूनिट टू क्या है? लिसनिंग स्किल्स। तो आज जो हम देखने वाले हैं, हम देखने वाले हैं आज यूनिट वन के बारे में, communication skills के बारे में। एक्चुअली दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखोगे ना, जो भी बच्चों ने मेरे वीडियो को पहले भी देख रखा है, जो कि CET में मेरे साथ जुड़े थे, तो उनको पता है कि communication के बारे में कुछ रफ आइडिया तो होगा ही होगा। ठीक है, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि आप जब प्रिपेयर कर रहे थे CET के लिए, तो आपका जो सिलेबस था ना, मोर और लेस communication का पूरा सिलेबस, वो पहला यूनिट है आपके सेमेस्टर में। ठीक है, जो भी मैंने अभी तक एनालाइज किया है उसके हिसाब से आपका पूरा सिलेबस जो CET में था वही अभी communication में आपके फर्स्ट चैप्टर में, फर्स्ट यूनिट में है। ठीक है, तो हम आज देखेंगे communication जो है वो क्या होता है। जो लोग नहीं जानते, मैं यही सोच के चलूंगा कि मैं स्क्रैच से स्टार्ट कर रहा हूं हर चीज को, कि जितने भी बच्चे हैं उनमें से किसी को communication के बारे में कुछ भी पता नहीं है। मैं यही सोच के चलूंगा। और आपके पास चूंकि का टाइम कम है, you do not have the luxury of spending too much time on anything and you do not have the luxury of having too much time at your hand, because आपके एग्जाम्स बहुत नजदीक है। तो मैं क्या, यहाँ पे मेरी कोशिश ये है कि मैं आपको इस फॉर्मेट में दूं आपको क्वेश्चन कि आप ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों को टैकल कर पाओ। ठीक है, मेरा जो फोकस है वो यही है। कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस लास्ट में हम बात कर लेंगे और मेरा नहीं ख्याल कि उसके बाहर आपके सब्जेक्टिव क्वेश्चंस कुछ भी बनते हैं। ठीक है, जो भी सिलेबस है एक एक पॉइंट करके हम चलेंगे और ऑब्जेक्टिव्स भी साथ में मैं बताता चला जाऊंगा और लास्ट में कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको बोल दूंगा कि ये सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस बन सकते हैं and how you have to approach those questions. ठीक है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए आज हम देखने वाले हैं आपका जो यूनिट वन है communication. ठीक है, बहुत सारे बच्चे मेरे को आके बोल रहे थे सर कॉलेज में किसी को पता ही नहीं है, कोई पढ़ा ही नहीं रहे, कुछ पता ही नहीं रहे। बहुत सारे बच्चों ने ये शिकायत की है, हालांकि पूसा के इंस्टीट्यूट के भी बच्चे बोल रहे हैं ये बात। तो इसीलिए मैं आपके सामने आ गया हूं फिर से। और communication जो चैप्टर है पहला और दूसरा अभी जो है लिसनिंग स्किल्स, उसको हम लोग होलिस्टिकली पूरे अच्छे से कवर कर लेंगे। तो चलिए देखते हैं यूनिट वन communication. ठीक है, देखिए इस चैप्टर में आपका जो फोकस होगा ना हमारे क्लास का, देखिए ये क्लास थोड़ी लंबी होगी, I will repeat it कि ये क्लास थोड़ी लंबी होगी because आपको जो चीजें दिख रही हैं इतनी भी सिंपल नहीं है। ठीक है, इनमें बहुत सारी चीजें छुपी हुई हैं। There are things that are implied in it, there are things that are hidden in it. तो उसे हमें एक्सप्लोर करके, मैं नहीं चाहता कि मेरे नोट्स के बाहर कोई भी क्वेश्चन आए, इसीलिए मैंने जितनी भी चीजें हो सकती हैं सब कवर करा दी हैं। और आप अगर इस वीडियो को एक दो बार देख लोगे, ठीक है, और ध्यान से पढ़ लोगे, रिवाइज कर लोगे, क्लास के बाद एक बार रिवाइज कर लोगे, रात में रिवाइज कर लोगे, तो आप जो है ना आराम से communication में सारे क्वेश्चंस करके आओगे। दैट इज माई गारंटी, ठीक है। और जिन बच्चों ने मेरे साथ CET में मेरे साथ जुड़े थे उनसे आप एक बार जाके पूछें कि मेरी गारंटी अगर होती है तो मैं क्वेश्चंस में डिलीवर करता हूं। चलिए देखते हैं फोकस हमारा क्या होगा। एक तो इंट्रोडक्शन टू communication, कि communication है क्या, इंट्रोड्यूस कराऊंगा मैं आपको, ठीक है। मैं आपको हाथ पकड़ के धीरे धीरे सीढ़ी जो चढ़ना होता है ना, उसी तरह से धीरे धीरे एक एक स्टेप लेके ऊपर की तरफ बढ़ेंगे। दूसरा, इंपॉर्टेंस ऑफ communication, क्यों जरूरी है communication. एलिमेंट्स ऑफ communication, क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं communication में। communication साइकिल, communication साइकिल जो है ये प्रोसेस क्या है, ये कैसे बनता है। प्रोसेस ऑफ communication, communication का जो प्रोसेस है वो क्या है। साथ में मोड्स ऑफ communication, ठीक है, जो different means and modes of communication है वो। Gateways to communication and how to enhance them. Gateways मतलब जो भी चीजें आपको हेल्प कर रही हैं कम्युनिकेट करने में, उन्हें हम गेटवेज कह देते हैं। और बैरियर्स टू communication, वो चीजें जो आपको ऑब्स्ट्रक्ट कर रही हैं to become an effective communicator, उनको हम बैरियर्स टू communication कहते हैं। तो and how to overcome them, ये हमारा बेसिक आठ पॉइंट है जिसे हमें पढ़ना है। आपके सिलेबस में यही आठ पॉइंट्स है और communication यूनिट से इससे बाहर कुछ बनता भी नहीं है, सीधी सी बात है, ठीक है। हालांकि आपके इसमें एलिमेंट्स ऑफ communication डायरेक्टली नहीं दे रखा है, मैंने उसको निकाल के यहाँ पे आपके सामने रख दिया। तो यही आठ चीजों पे हम चर्चा करेंगे। तो इनके बारे में बात करने से पहले थोड़ा बेसिक्स कर लें, इंट्रोडक्शन जो है ना उसके बारे में, कि इंट्रोडक्शन, आप एक चीज देखो कि communication पे इतना जोर क्यों दिया जा रहा है, क्यों आपको communication पढ़ाया जा रहा है। This is the question that you have to ask yourself. जब आप सम करते हो या सब्ट्रैक्शन करते हो, आप सोचते हो ना क्यों पढ़ रहे हैं इसको, क्या फायदा है, अगर नहीं कर पाओगे तो दुकान पे चीनी भी नहीं खरीद पाओगे, सीधी सी बात है ना। तो communication क्यों जरूरी है, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि कुछ दिनों पहले क्या हुआ था ना कि एक जॉब के लिए ना उन्होंने मेरे को अप्रोच किया था, ठीक है। आ, मैं ये नहीं बताऊंगा कौन सा जॉब था, लेकिन जॉब के लिए अप्रोच किया था क्योंकि they need a better communicator, ठीक है। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप जॉब ओरिएंटेड हो, आपका गोल है, फोकस है कि लाइफ में आप आगे बढ़ो, और नॉट ओनली जॉब, बिजनेसमैन जो होते हैं वो जो जॉब पर्सन होते हैं ना उनसे बेटर कम्युनिकेटर होते हैं। Because if you can not communicate what you want to wish to say effectively, then the communication that is from your side is null and void. वो कोई फायदे का है ही नहीं, वो किसी काम का नहीं है अगर आप उसको इफेक्टिवली आप ट्रांसलेट नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। और यही चीज आपको communication बताई जा रही है। अब देखिए बहुत सारे लोगों के मन में उठ रहा होगा सर communication है क्या, क्यों इतना आप जो है एम्फेसाइज कर रहे हो। देखिए बोलने की जो आदत होती है ना, जो बोलना हम सीखते हैं वो तो हम बचपन से ही बोल लेते हैं, सबको ही बोल लेते हैं, तो ऐसा क्या है communication में? तो वही चीज है ना। आप एक चीज देखो, मैं आपको एक चीज बताऊं, अगर शेक्सपियर ने भी जो है ड्रामाज लिखे हैं, ठीक है, वही ए से जेड के बीच से उसने वर्ड, वर्ड्स को उठा के लिखे है ना, कि लेकिन उसका कॉम्बिनेशन ऐसा है कि वो ड्रामास आज तक जो है ना, वो ड्रामा जो है यूनिवर्सल नेचर के हैं, आज तक उनको पढ़ा जा रहा है सिलेबस में। आप लिटरेचर के स्टूडेंट्स के, आप ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, पीएचडी की थीसिस में आपको वो दिख जाएंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी बात को ऐ-, एक ऐसे तरीके से प्रेजेंट करा कि आज भी लोग बिना शेक्सपियर पढ़े लिटरेचर में महारत हासिल नहीं कर सकते हैं। महारत क्या, वो स्टूडेंट ऑफ लिटरेचर नहीं कहला सकते हैं बिना शेक्सपियर को पढ़े, बिना कीट्स को पढ़े। बहुत सारे हैं, ऐसा नहीं है, वर्ड्सवर्थ है उनको भी। तो वो है उनके communication का वो तरीका था, वो इतने इफेक्टिवली उन्होंने कम्युनिकेट किया, ठीक है, बातों को। अब क्या है कि देखो, बहुत सारे टाइम ऐसा होता है ना, मेनली टीचर्स के साथ ऐसा होता है कि आपको फील होता हो कि आप कोई बात बोल रहे हो, ठीक है, आप कोई बात किसी को समझा रहे हो, बट वो बात उसे समझ ही नहीं आ रही, ठीक है, वो बात उसे समझ ही आ ही नहीं रही है। तो अब यहां पे प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम दो एंड पे हो सकती है, या तो वो अच्छा लिसनर ना हो, या तो आप अच्छे कम्युनिकेटर ना हो। लेकिन in any case it is said that there are no bad students. मैं टीचर के, के हिसाब से बोलता हूँ, there are no bad students, there are only bad teachers. तो आप अपनी बात को अगर समझा पा रहे हैं किसी को, अगर नहीं समझा पा रहे हैं then it is your duty कि आप उसको और इफेक्टिवली समझाएं। दो जोड़ दो अगर चार स्टूडेंट को नहीं दिख रहा है तो टीचर का फर्ज बनता है कि ये ऐसे करके दिखाए कि ये एक, ये दो, इसमें दो और जोड़ा तो तीन और चार, तो स्टूडेंट को समझ आएगा। ये है communication. तो effective communication सबसे जरूरी है। और effective communication क्या होता है कि जब आप जो कहना चाह रहे हो उसी फॉर्म में, उसी तरीके में सामने वाला उस बात को समझ पाए, ठीक है, that is effective communication. बात समझ आई ना? तो communication इसीलिए जरूरी है कि आप अपनी बातों को, आपके मन में जो चल रहा है, जो आप सोच रहे हो, जो आप समझ रहे हो, बहुत सारी चीजें हैं। अब आप सोचो ना, शायर तो बहुत सारे हुए, बहुत सारे, गालिब का नाम क्यों है इतना? हाँ, सीधी बात है ना, सोच के देखो। है और भी सुखनवर कई कहते हैं गालिब का था अंदाजे बयां और, ये और क्या है? ये उसकी जो बात करने का उसका लहजा जो है, जो तरीके से वो बात कर रहा है, जिस तरीके से वो चीजों को समझा रहा है, जिस चीज तरीके से वो चीजों को रख रहा है, that marks him, that defines Ghalib. और वो हर फील्ड में है, हर फील्ड में वो चीज है कि जो लोग अच्छे से अपनी बात को रख पाते हैं, समझा पाते हैं, थोड़ा और थोड़ा और मांगने की भी चाह होनी चाहिए ना आपके अंदर, कि आप किसी से बात कर रहे हो तो थोड़ा सा और मांग लो, और थोड़ा और कैसे मांग पाओगे जब तक आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, आप अपनी बात को कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हो अच्छे से, तब तक वो फायदा नहीं होगा। तो आपको अगर किसी भी फील्ड में एक्सेल करना है आज के डेट में, किसी भी फील्ड में एक्सेल करने के लिए, देखिए मैं आपको सीधी बात बता रहा हूं, एक अच्छा एक इंजीनियर हो सकता है जिसे communication skills ना आती हो, एक लॉयर हो, एक डॉक्टर हो सकता है जिसे communication skills ना आती हो, लॉयर हो सकता है, लेकिन एक अच्छा लॉयर, एक अच्छा वकील बनने, एक अच्छा डॉक्टर बनने के लिए, एक अच्छा आपको इंजीनियर बनने के लिए you should know the nitty-gritties and you should understand what is effective communication, and that is why it is in your syllabus. ठीक है, तो ये हमारा इंट्रोडक्शन है communication का, ठीक है। ये पहला पार्ट था इंट्रोडक्शन टू communication. अब इसमें हम एक चीज देख लें पहले कि अब आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि आपके सिलेबस में सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे तो आप इस फॉर्म में तो लिख नहीं सकते हो। जो बच्चे लिटरेचर मतलब लैंग्वेज में अच्छे हैं, जो लिख पाते हैं चीज़ों को, वो तो अपने हिसाब से तोड़ के लिख देंगे, बट बाकी बच्चे जो नहीं समझ पाते उनके लिए मैंने रेडीमेड डेफिनेशन भी यहाँ दे रखा है, उसको भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो आप एक चीज़ देखो, अगर मैं बोलूं, थोड़ा छोटा कर देते हैं इसको ताकि आपको समझ आए, ठीक है। देखिए, meaning and definition of communication, meaning and definition of communication क्या है, communication क्या है, इसका डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए, क्योंकि अगर क्वेश्चन पूछ दे what is communication, list the importances of communication, क्या करोगे? तो इसीलिए आपको अगर हो पाए अपने लैंग्वेज में लिख सको तो लिख लो, नहीं तो याद कर लो। तो before moving on to the definition of communication, let us try to understand the meaning of the term communication. चलिए समझते हैं पहले कि होता क्या communication. English word communication has originated from the Latin word communicate, which means to share, to import or to commune. Therefore, communication literally, literally means interaction, spreading, giving or sharing of information. देखिए, किसी भी चीज़ को पढ़ने से पहले अगर आप ध्यान से पढ़ रहे हो ना, तो उसकी एटिमोलॉजी, एटिमोलॉजी मतलब जो जिस तरह से वो शब्द बना है, शब्द संरचना, उसको समझो। तो ये जो communication वर्ड बना है ये कहाँ से आया है? देखिए, मोस्टली क्या है ना, इंग्लिश लैंग्वेज भी गजब की है। देखो, इतनी वाइड स्प्रेड है ये वर्ल्ड में, इसकी अपनी स्क्रिप्ट नहीं है, ये रोमन स्क्रिप्ट है। इंग्लिश की अपनी कोई स्क्रिप्ट नहीं है। जैसे हमारे हिंदी में देवनागरी अपनी लिपि है ना, इनके पास नहीं है, है ना। तो इन्होंने रोमन से बोरो कर रखा, फिर भी इतने ग्रेट लैंग्वेज के रूप में इसे आज प्रोजेक्ट किया जाता है। तो हम जो देख रहे थे वही कि इंग्लिश लैंग्वेज को इस तरह से प्रोजेक्ट किया गया है एज ग्रेट लैंग्वेज, उसकी अपनी तो स्क्रिप्ट भी नहीं है। तो है क्या कि ये जो वर्ड communication आया है ये कहाँ से आया है? तो एक्चुअली तो वर्ड जो है, ये जो वर्ड है वो है कम्युनिकेट, वर्ब है, इसको communication बनाया गया है, ठीक है। तो ये ओरिजिनेट हुआ है लैटिन वर्ड से, ठीक है, जिस जो वर्ड है कम्युनिकेयर, कम्युनिकेयर एक वो लैटिन वर्ड है जिससे ये वर्ड आया है कम्युनिकेट, ठीक है। और इसका मतलब होता है टू शेयर, शेयर करना, टू इंपोर्ट, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट आप समझते हो, इंपोर्ट मतलब किसी चीज को लेना और एक्सपोर्ट मतलब किसी चीज को देना, ठीक है। टू इंपोर्ट और टू, और टू कम्यून, ठीक है, वही मतलब जो लैंग्वेज में जो हम बात करते हैं। तो इसलिए communication का लिटरली मतलब क्या हो गया कि इंटरैक्शन, स्प्रेडिंग, गिविंग और शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन, ये इसका मतलब हो गया। लिटरल मीनिंग देखेंगे तो स्प्रेडिंग ऑफ इंफॉर्मेशन जो है ये इसका लिटरल मीनिंग हो गया, ठीक है। चलिए अब जो है there are various definitions of communication, बहुत सारे definitions, as many people those many definitions, ठीक है, as many people as many definitions. तो अब हम कुछ डेफिनेशन को देखेंगे, कुछ मतलब जो ग्रेट मैन हुए हैं ना, जिन्होंने कुछ इस फील्ड में काम करा है, जिन्होंने डिफाइन करा है, उसको देखेंगे। साथ में आप इसको अगर डिफाइन करना चाहते, देखो एक चीज मैं बता दूं, जब भी आप किसी के बोले हुए बात को लिखते हो ना विद इन इन्वर्टेड कॉमा, तब आपके पास एक रिस्क रहता है कि उसी चीज को एज इट इज लिखना पड़ता है। अगर डॉक्टर अंबेडकर ने कहा है कि आर्टिकल 32 is the heart and soul of the constitution, तो आपको हार्ट एंड सोल ही लिखना होगा। सोल एंड हार्ट लिख दोगे तो वो प्रॉब्लम हो जाएगी। उससे बेटर क्या है कि आप उसको पैराफ्रेज कर सकते हो कि doctor Ambedkar said that the article 32 was the heart and soul of the constitution. उन्हीं के बात को कह रहे हो, लेकिन आप अपने लैंग्वेज में कह रहे हो। तो अगर आप याद रख, रख सकते हो अच्छे से इनकी बातों को, तो आप with in double inverted commas इनके डेफिनेशन को डाल देना, नहीं तो आप पैराफ्रेज करके लिख लेना। लास्ट में एक सिंपल डेफिनेशन भी आपको दे दूंगा जो आपके काम का हो जाएगा, ठीक है। तो डब्ल्यू एच नॉर्मन और समर, ये दो लोग थे, इन्होंने मिलकर डेफिनेशन दिया था, communication is an exchange of facts, ideas, opinions और इमोशंस बाय टू और मोर पर्सन, टू और मोर पर्सन, ठीक है। तो communication क्या है, ये एक्सचेंज है किसका, फैक्ट्स, आइडियाज, ओपिनियंस और इमोशंस बाय टू और मोर पर्सन, पर्सन, ठीक है। दो या दो से ज्यादा लोगों के बीच जब शेयर होती है किस चीज की, फैक्ट्स, फैक्ट्स मतलब जो ट्रुथ है, आइडियाज पता ही आपको, ओपिनियन जो मैं सोचता हूं अपने किसी चीज के बारे में, ओ पी आई होगा यहाँ पे, ओ ये आई छूटा हुआ है यहाँ पे, सॉरी, तो यहाँ पे आई होगा ओपिनियंस, ठीक है। सीधी सी बात है, आप अनियन के बीच में पाई लगा दोगे ना, अनियन के बीच में पाई लगा दोगे ओपिनियन बन जाएगा। और इमोशंस बाय टू और मोर पर्संस, ठीक है। तो इसे वो कहते हैं communication. ये सिंपल लैंग्वेज में है, इसको आप डिफाइन ऐसे कर सकते हो कि आप दे सकते हो व्हाट इज communication, तो आप दे सकते हो अपना एक डेफिनेशन दे दोगे छोटा सा, और साथ में ये भी लिख दोगे कि according to W H Norman and Summer ये ऐसा है, communication is an exchange of facts, ideas, opinion, opinions और इमोशंस बाय टू और मोर पर्सन, ठीक है। कुछ आप जो है इसे बना सकते हो तो बना लो, एफ आई ओ ई है, इसे कुछ बना सकते हो अगर, ठीक है, तो उसका, उसको लेके कुछ एक्रोनिम बना लो जिससे याद रह जाए कि फैक्ट के बाद आइडियाज है, उसके बाद ओपिनियन है और उसके बाद इमोशन है, ठीक है। एफ आई ओ ई कुछ सोच सकते हैं, कुछ बना सकते हैं इससे, ठीक है। आई ओ ई तो सीधी सी बात है, वावेल है उस हिसाब से रख सकते हो, और शुरू में एफ रख सकते हो, ठीक है। फॉर ऐसे बोल सकते हो ना, for I own everything, for ये वर्ड मतलब कि एक तरह से ले सकते हो, फॉर आई ओन एवरीथिंग, ठीक है, तो एफ आई ओ ई, ठीक है। ऐसे आप करके कुछ एक्रोनिम कुछ जो है इस तरह से आप माइंड में बना के पढ़ोगे तो चीजें आसान हो जाएंगी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। डी मैकफार्लैंड, ये भी थे एक, इन्होंने इनका ओपिनियन था कि communication may be broadly defined as the process of meaningful interaction among human beings.
मोर स्पेसिफिकली, स्पेसिफिकली की यहां स्पेलिंग गलत है, स्पेसिफिकली, ठीक है, more specifically it is the process by which meanings are perceived and understanding is reached among human beings. ये इनका डेफिनेशन है, किनका? एम डी ई मैकफार्लैंड, ठीक है। इनका डेफिनेशन क्या है, देखो यहाँ पे कि communication जो है इसको ब्रॉडली डिफाइन किया जा सकता है एज क्या, तो process of meaningful interaction. Interaction मतलब दो लोगों के बीच जो बातचीत होती है उसे बोलते हैं। Among human beings, human beings के बीच में। More specifically it is the process by which meanings are perceived and understanding is reached among human beings. ये बोल रहे हैं कि communication एक ऐसा प्रोसेस है जो कि ह्यूमन बींग्स के बीच इंटरेक्शन जो होता है उसे communication बोलते हैं। जहां पे, जहां पे ये देखो कि मीनिंग जो है, जो बोल, बोला जा रहा है उसका मीनिंग परसीव किया जाए और अंडरस्टैंडिंग किसी बात पे जो है अंडरस्टैंडिंग रीच की जाए, मतलब उस चीज को समझा जाए। सेम आप किसी एक का याद करके इसको आंसर कर सकते हो, किसी एक का जो इजी लगे आपको आप कर सकते हो याद। बेयर्ड बेयर्ड जूनियर ई जॉन कहते हैं communication is the process involving the transmission and reception of symbols, eliciting meaning in the minds of the participants by making common their life experiences. ठीक है, ये आपको टफ लग सकता है तो छोड़ सकते हो, ठीक है, अगर टफ लग रहा है तो। अगर डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिख रहे हो तो फिर यही लिखना होगा, याद रखना ये चीज। मेरे हिसाब से ये आपको थोड़ा इजी पड़ेगा, W H Norman and Summer का, इसको याद कर लो, ठीक है। मैं तो एक डेफिनेशन आगे देने वाला हूं। तो communication क्या है, ये प्रोसेस है, ये क्या इन्वॉल्व करता है, ट्रांसमिशन एंड रिसेप्शन, ट्रांसमिट भी होगा और रिसीव भी होगा। क्या, तो सिंबल्स, ये सब क्या है, आप एक बात बताओ, I N G U N D E R S T A N D I N G, ये सिंबल्स है अलग अलग, है ना, और ये जो है कोई मीनिंग प्रोवाइड करते हैं, तो यही सिंबल्स एलिसिटिंग मीनिंग जो प्रोवाइड कर रहे हैं in the minds of the participants by making common their life experiences. जो पार्टिसिपेंट हैं इस प्रोसेस में उनको जो है बात समझ में आनी चाहिए, ठीक है। तो ये है, ये प्रोसेस जो है इसको communication ये कहते हैं। The American Management Association defines communication as any behaviour that results in the exchange of meaning. सब बोलोगे अब सर यही लिखेंगे, any behaviour that results in the exchange of meaning, फिर ये देना होगा अमेरिकन मैनेजमेंट एसोसिएशन। लेकिन मैं बोलूंगा I would suggest कि आप ये वाला डेफिनेशन याद करें, ठीक है, इजी है। Communication is an exchange of, मैंने बताया था ना, for I own everything, facts, उसके बाद आई से आपको आइडियाज, ओ से ओपिनियंस, और उसके बाद ई से आपका, अ, इमोशंस, ठीक है, बाय टू और मोर पर्सन।
चलिए अब ब्रेन ट्रेसी जो है वो कैसे इसको पुट करते हैं, देखिए मैं आपको इतने सारे इसलिए भी दे रहा हूं, मैं बता रहा हूं ना आपको, ये एस, ये इस तरह से देने का मतलब ये बनता है कि आप किसी एक को, हो सकता है किसी और को कोई और अच्छा लगे, किसी और को कोई और इजी लगे, इसीलिए मैंने दे दिया जो भी ग्रेड्स हैं, और आप अपने हिसाब से चूज कर लेना कि कौन सा आपको आसान लग रहा है, ठीक है, और फिर उसी हिसाब से आप उसको करोगे तो वो आपके लिए सही रहेगा, ठीक है। चलिए, तो हम देख रहे थे ये ब्रायन ट्रे-, ट्रेसी का, इन्होंने क्या बोला है कि वो communication को इस तरह से डिफाइन, डिफाइन करते हैं कि your ability to communicate effectively is closely tied to your ability to perform effectively. आप जब तक परफॉर्म नहीं कर रहे हो, एक्शन और वर्ड्स दो अलग-अलग चीजें हैं, और बोला ही जाता है कि believe on, believe in actions not in words, ठीक है। तो ये वही बोल रहा है कि अगर आपकी एबिलिटी जो कम्युनिकेट करने की है, मतलब इफेक्टिवली कम्युनिकेट करने की जो एबिलिटी है आपकी, वो बहुत ज्यादा इंटरलिंक्ड है किस चीज से, आपकी एबिलिटी जो एक्शन कन्वर्ट करने की है उससे। अगर आप कर नहीं पा रहे हो किसी चीज को, आप सिर्फ बोल रहे हो, जैसे सपोज करो, एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, कहानी से बात खेल जाएगी। एक इंसान थे जो अपने बच्चे को लेके एक बहुत ही मतलब कि सिद्ध पुरुष के पास गए और उसको वो बोल रहे थे कि बाबा देखिए ना, ये जो मेरा बच्चा है ना, ये शक्कर बहुत खाता है, और पता है ये चीनी से प्रॉब्लम तो होती ही है, तो शक्कर बहुत खाता है, प्लीज इसको बोलिए छोड़ने के लिए। तो बाबा ने उसे कहा कि एक काम करो, तुम दस दिन बाद लेके आओ। तो बोला ठीक है बाबा। तो दस दिन बाद लेके आए, दस दिन बाद लेके आए और तब बाबा उस बच्चे को बोलते बेटा देखो इससे परेशानी होगी, बड़े हो गए तो और दिक्कत होगी, तो इसको कम कर दो, इसको छोड़ दो, ठीक है। वो आदमी सोच में पड़ गया कि इन्होंने पहले ही दिन ये बात क्यों नहीं कह दी, छोटी सी बात थी, सिंपल सी। तब जाके बाबा ने बताया, बाबा से इन्होंने पूछा कि बाबा आप उसी दिन बोल देते बच्चे को ये बात। तो बाबा ने कहा कि प्रॉब्लम ये थी कि उस दिन मैं भी, मुझे भी शक्कर खाने की आदत थी, जब तक मैं उस काम को खुद नहीं छोड़ रहा तब तक तुम तुम्हारे बच्चे को कैसे बोलूं। तो यही चीज यहां आती है कि आप खुद परफॉर्म नहीं कर पा रहे हो तो आप सामने वाले को नहीं बोल सकते हो, और परफॉर्म करने का मतलब कि आप अगर एफर्ट नहीं डाल रहे हो। देखो सीरियस सीधी सी बात है, आपके फादर अगर हो सकता है, सपोज करो एक एग्जांपल दे रहा हूं, आपके फादर ने सिविल सर्विसेज की एग्जाम की तैयारी करी, उन्होंने क्लियर नहीं करा, वो आपको बोल रहे हैं करने को, तो आप ये नहीं बोल सकते उनको कि आपने परफॉर्म नहीं किया, उन्होंने हार्डवर्क तो डाला ना, आपको इतना बड़ा कर दिया पढ़ा लिखा के हार्डवर्क के थ्रू ही ना, तो उनकी भी एक्सपेक्टेशन हो सकती है। तो बात परफॉर्मेंस की नहीं है, मतलब एकदम डिलीवर कर देने की नहीं है, लेकिन आप कितने ट्रू हो अपने एक्शन के साथ, ये बात है। तो वही बात हो रही है कि it is closely tied to your ability to perform effectively to get the results for which you were hired. आप किसी काम के लिए अगर हायर किए गए हो, आपको जॉब मिली है, तो आपको अगर रिजल्ट नहीं दे रहे हो तो फिर कोई फायदा नहीं है, निकाले जाओगे एक दिन।
The quality of your communication with others, with others, the quality of your communication with others will determine the quality of your life as a manager. सीधी सी बात है, मैनेजर का पोस्ट जो है ना, ये बहुत ही क्या बोले उसको, अंडर प्लेड पोस्ट है। मैनेजर क्या होता है? हर इंसान अपनी लाइफ में मैनेजर है, किसी न किसी चीज को तो मैनेज कर रहा हो ना। मैनेजमेंट स्किल्स जो है ना, आपके जॉब से ज्यादा आपकी लाइफ में जरूरी है कि आप अपने रिश्तों को कैसे मैनेज करते हो, आप अपने बच्चों को कैसे मैनेज करते हो, आप अपनी पत्नी के साथ अपने रिलेशंस को कैसे मैनेज करते हो, सराउंडिंग्स के साथ खुद को कैसे मैनेज करते हो। तो ये जो मैनेजमेंट है ना, अगर आप लाइफ में अगर आप इस चीज को क्रैक कर पाओ ना कि मैनेज कैसे किया जाता है। अगर आप देखो, मैं सीधी सी बात बताऊं आपको, प्रोफेशनल लाइफ में हो सकता है आप बहुत अच्छे मैनेजर हो और हो सकता है कि आप पर्सनल लाइफ में उतने अच्छे नहीं हो, बेकार हो, हो सकता है बहुत सारे लोग होते हैं। लेकिन जो लोग पर्सनल लाइफ में बहुत अच्छे मैनेजर होते हैं ना, जो मैनेजमेंट बहुत अच्छे से कर सकते हैं, वो लोग हमेशा प्रोफेशनल लाइफ में भी एक्सेल करते हैं। सीधी सी बात है, ठीक है, बात समझ आ रही है। तो यहाँ पे बात क्या हो रही है कि आप जो, जो आपकी क्वालिटी है communication की, आप जिस तरह से कम्युनिकेट करते हो, ये विथ अदर्स, दूसरों के साथ कम्युनिकेट किसके साथ करते हो, दूसरों के साथ करते हो, वही डिटरमिन करेगा आपकी जो क्वालिटी है एज अ मैनेजर, ठीक है। तो ये है ब्रेन ट्रेसी का, ठीक है। अब देखते हैं आगे। तो thus it is clear from the above definition, तीन चार डेफिनेशन मैंने आपको दे दी है, that communication is a process. अब देखिए यहां पे मैंने अपना डेफिनेशन डाल दिया यहां से, ठीक है। Communication is a process of meaningful and effective interaction और transmission of facts, ideas, thoughts, emotions, signals and values from one person to another और from one point to another point. ये आप इसको अपने लैंग्वेज में लिख सकते हो कि communication is the process of exchange of ideas, emotions, facts etcetera from one person to another, ठीक है। ये भी आप लिख सकते हो। It is the process of transmission of one's thoughts and feelings with other person and with other human beings, ये भी आप लिख सकते हो। आप खुद के हिसाब से डिफाइन कर सकते हो, लेकिन एग्जाम में जब लिख रहे हो ना, तो आप ट्राई करो कि आप कैसे एक लेवल ऊपर जाके ना, जो बच्चे यहाँ तैयारी कर रहे हैं, मैं चाहता हूं कि वो एक लेवल ऊपर जाएं, तो इसलिए मैं बता रहा हूं आपको कि आप लिखो कि communication जो है ना इज द प्रोसेस ऑफ, जो आपने लिखा लिख दिया, ठीक है, कि is the process of exchange of ideas between two individuals, full stop. According to, according to फिर दे दोगे ये W H Norman and Summer, communication is an exchange of facts, ideas, opinions और emotion by two और मोर पर्सन। बात खिल के आ जाएगी ना, बात जो है खिल के सामने में आ जाएगी। अब जो ये है, जो पढ़ने वाला है, जो एग्जामिनर है, जो चेक कर रहा है कॉपी को, उसको ये लगेगा कि नहीं communication के हो सकता है आपके एग्जाम्पल से वो जो है अग्री करे ना करे, लेकिन आपने जब सब्सटैंशिएट कर दिया किसी मतलब ग्रेट इंसान के साथ, वो एविडेंट जो है, वो जो एविडेंस के रूप में प्रेजेंट कर दिया आपने, तब उसको उसमें मार्क्स देने पड़ेंगे। ये आंसर राइटिंग जो है ना, ये सीधी सी बात है कि एक कला है, ठीक है। लास्ट में जब हम क्लास खत्म कर लेंगे तो थोड़े बहुत आंसर राइटिंग के बारे में भी बात कर लेंगे, ठीक है।
चलिए इंपॉर्टेंस ऑफ communication, ठीक है, इंपॉर्टेंस ऑफ communication पे अब आते हैं। communication जरूरी क्यों है? जब मैं इंट्रोडक्शन दे रहा था तो मैंने आपको बहुत सारी चीजें बताई थी और वही रीजन है कि क्यों इंपॉर्टेंट है communication, ठीक है। चलिए देखते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ communication. तो communication is the process of exchanging information and ideas between two और मोर पीपल। आप इसको भी डिफाइन कर सकते हो, आप डेफिनेशन में ये भी लिख सकते हो, लेकिन मैं बोलूंगा कि साथ में वो भी जोड़ देना कि according to this and this, जो भी आपको पसंद है। It is an essential skill for both personal and professional success. सीधी सी बात है, आप अगर अच्छे कम्युनिकेटर हो तो आप प्रोफेशनल लाइफ में और पर्सनल लाइफ दोनों में एक्सेल करोगे, सीधी सी बात है ना, क्योंकि communication के द्वारा आप अपनी बातों को क्लियरली समझा पाते हो और ये जो है ना बहुत इंपैक्ट डालता है किसी भी इंसान के ऊपर, ठीक है। आप बहुत अच्छे अच्छे ट्यूटर्स को देखते होगे जिनकी, जिनके इंटरव्यूज को आप, लोग इंटरव्यूज को सुनते हैं, सीधी सी बात है। इंटरव्यूज, पॉडकास्ट, देखो आज के डेट में YouTube पे जाओगे ना तो सबसे ज्यादा ट्रेंडिंग क्या चल रहा है, पॉडकास्ट चल रहा है, ठीक है। और पॉडकास्ट में वो अच्छे अच्छे लोगों को बुलाते हैं, क्यों? क्योंकि वो अपनी बात को समझाने का तरीका जानते हैं और that is the art that you have to learn, ठीक है। आप सिर्फ सिलेबस के फॉर्म में मत सीखो इसको, आप अपने लाइफ में भी इनकलकेट करो। अभी आगे बताऊंगा कैसे इनहांस किया जाए अपने communication को, ठीक है। चलिए देखते हैं। बहुत लोग बोल रहे हैं सर आपकी खुद की communication उतनी अच्छी नहीं है। चलो कोई ना, मेरा काम आपको समझा देना है। If I am able to do that, that is enough for me. That is actually, that is only what is effective communication is all about, ठीक है। चलिए, effective communication can help us to, अब इंपॉर्टेंस हम पढ़ रहे हैं कि क्यों इंपॉर्टेंट है, तो क्या, तो बिल्ड एंड मेंटेन रिलेशनशिप। सबसे पहली बात, आपको रिलेशनशिप मेंटेन करना है। आपको कोई चीज किसी से चाहिए या किसी को कुछ प्रोवाइड करना है, रिलेशनशिप मेंटेन करना है। गर्लफ्रेंड ने बोल दिया ब्रेकअप, है ना, अब आप उसको बता ही नहीं पा रहे हो कि ब्रेकअप क्यों नहीं करना है या आप ही को ब्रेकअप करना है, घुमा फिरा के बातें करते हैं ना। ब्रेकअप के टाइम क्या होता है, you deserve someone better, ये वो, क्या है ये communication है, सीधी सी बात है। तो अगर आप उस चीज को, if you can make the other person believe that what you are trying to say, what you are trying to communicate is true, is real, तो वो मान जाएगा उस बात को। तो ये आपको आना चाहिए। अब देखो स-, कल को ये मत बोलना सर सिखा रहे मैनिपुलेट करना, वैसी बात नहीं है। तो रिलेशनशिप मेंटेन करने के लिए और बिल्ड करने के लिए आपको फाउंडेशन जो है वो communication है। तो it is the foundation of all relationship, सीधी सी बात है। बोली ये बात तो है ही ना, बोलते ही है ना कि एक हस्बैंड वाइफ के बीच भी सबसे जरूरी चीज क्या है, कंपैटिबिलिटी। बोलता है ना बहुत सारे लोग। कंपैटिबिलिटी का मतलब क्या होता है कि चार बातें आपको उसकी अच्छी नहीं लगी और तो उसने छोड़ दी, तीन बातें आपको उसको आपकी अच्छी नहीं लगी, आपने छोड़ दी। तो यहां पे क्या हो रहा है, आप ध्यान से देखो कि अगर आप सामने वाले को बता ही नहीं पा रहे हो, सीधी सी बात है, अगर आप सामने वाले को बता नहीं पा रहे हो दाल में नमक ज्यादा है, तो वो फिर अगली बार कैसे बेटर करेगा उसको। तो communication is the key, it is the foundation of all relationships. ठीक है, it allows us to connect with others on a personal level, share our thoughts and feelings and build trust. ठीक है, चलो अब collaborate and collaborate and solve problems, problem solving में बहुत ज्यादा काम आता है, कोलैबोरेशन में बहुत ज्यादा काम आता है। तो it is essential for team work and collaboration, ठीक है। अगर आप टीम वर्क में हो, जैसे बहुत सारे पांच लोग हैं एक टीम में, सब कोई अगर इफेक्टिवली कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, जैसे टीम लीडर है वो अपनी बात को नहीं समझा पा रहा है, तो उसका काम क्या अच्छे से हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। आप जब क्रिकेट मैच देखते होंगे तो आप एक हडल देखते होंगे, ऐसे करके नहीं हडल बनाते हैं और बात करते हैं, तो वहां पे काम क्या होता है, लीडर जो होता है उसका काम क्या है कि अपनी बात को एज इफेक्टिव वो समझा सके, जितने इफेक्टिवली उतने इफेक्टिवली वो बात को टीम को समझाए। बैज़बॉल के बारे में जान रहे हो आप लोग? बैज़बॉल क्या है कि आज के डेट में नया जो फॉर्मेट चला है ना, ब्रेंडन मैकलम ने ये स्टार्ट करा है कि आप जो है ना हिट करके खेलो, ठीक है, विकेट जा रही है कोई बात नहीं है। तो ये एक तरह से उसने इफेक्टिवली समझा दिया, ट्रांसलेट करके दिखाया उसने कि ये ऐसे खेला जा सकता है क्रिकेट को, वो उसकी effective communication थी, ठीक है। तो आपको कोलैबोरेट और प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में, वो प्रॉब्लम ही सॉल्व हुआ ना वहां पे। इंग्लैंड जो है वो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में था, वो उतना अच्छा कर नहीं पा रहा था। ब्रेंडन मैकलम को लाया, उसने किस, किसी चीज को परफॉर्म किया, एक्शन में उसको पुट किया और बातों को कम्युनिकेट किया अच्छे से, तो देखो आज के डेट में सॉल्व हो गया प्रॉब्लम्स उनका। लीड एंड इंस्पायर, आप if you want to become a leader, if you want to become a leader who is respected and loved by all, you must have the quality of being a good communicator. You must have the quality of good communication, effective communication. Without communication, आप एक लीडर हो सकता है बन जाए कुछ दिन के लिए, but you won't be one of the best leaders. Atal Bihari Vajpayee याद है, काल की कपाल पर लिखता हूं मिटाता हूं, वो क्या है, वो इस तरह से इमोशंस को ही भी इन्वोक करना जानते थे कि किस बात से जो है ना ट्रिगर होगा कोई इंसान, किस बात से ये जुड़ जाएगा मेरे से। यही कम्युनिकेटर का काम है। मोदी जी इतने अच्छे कम्युनिकेटर हैं, इसीलिए तो इतने लव्ड हैं, इतने रिस्पेक्टेड हैं। और भी जितने भी लोग हैं, आप किसी को भी देख लो, जो भी लोग ग्रेट हैं, अपनी बात को समझाने को वो जो है ना उनका जो तरीका है वो अलग है, और इसीलिए वो लीड करते हैं और इंस्पायर करते हैं, ठीक है। चलिए, effective communication is essential for leaders. It allows them to clearly articulate their vision. Articulate मतलब सामने प्रस्तुत करना। Motivate their team members and build a positive work environment. जहां भी एक लीडर ऐसा होगा जो कि अपने टीम को मोटिवेटेड रखता है, और सीधी सी बात है, सबसे बड़ी चीज जो है ना वो क्या है, अगर आप टीम लीडर हो तो आपको फीडबैक लेना आना चाहिए। कम्युनिकेटर तभी आप अच्छे बन पाओगे जब आप खुद भी सुनोगे बातों को, ठीक है, और फीडबैक लोगे पॉजिटिवली। आप ऐसा नहीं कि अपने मन की करो और आप अच्छे लीडर हो जाओगे ना। तो अगर कोई लीडर है आपके टीम में जो कि बहुत अच्छा, बहुत अच्छे तरीके से चीजों को समझता है, मैनेज करता है और लोगों तक कम्युनिकेट करता है, वो टीम हमेशा एक्सेल करेगी, है ना।
Learn and grow, learn and grow. तो communication is essential for learning and growth. It allows us to share knowledge, learn from others and get, get feedback on our work. ठीक है, अब आपके ग्रोथ में लर्निंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सीधी सी बात है, अगर आप किसी को कोई बात समझा सकते, समझा रहे हो या किसी से कोई बात सीख रहे हो तो ये communication प्रोसेस है ना। अगर आपका ये अच्छा होगा तो ही आप सीख पाओगे या सिखा पाओगे, तभी आपकी ग्रोथ होगी ना। सिर्फ सीखने से ग्रोथ नहीं होती, सिखाने से भी ग्रोथ होती है। क्योंकि जो मैं आज पढ़ा रहा हूं, हो सकता है पांच साल बाद मैं अगर पढ़ाऊं तो इसी टॉपिक को और बेटर तरीके से पढ़ा पाऊं, है ना, क्योंकि वो कॉन्स्टेंटली जो है ना ग्रोथ बढ़ते जाता है। communication मैं भी सीखता जाऊंगा और बेटर, और आप भी सीखोगे इसी तरीके से। तो ये इसीलिए लर्न और ग्रो करने में बहुत ज्यादा सहायक है। नेक्स्ट देखते हैं, और ये तो मैंने आपको जनरल बेनिफिट्स बता दिए कि जो है आपको कुछ जनरल बेनिफिट्स बताए, जैसे कोलैबोरेट करने में, सॉल्व करने में प्रॉब्लम्स, लीड करने में, इंस्पायर करने में, लर्न और ग्रो करने में। कुछ मैं आपको स्पेसिफिक भी एग्जांपल्स दे देता हूँ, ठीक है, कि किस तरह से हमारे communication जो है हमारे स्पेसिफिक एरियाज ऑफ लाइफ को बेटर करता है। एक चीज एजुकेशन देखो, जैसे कि communication is essential for students to learn and succeed, सीधी सी बात है, वो तो जनरल थी, ये स्पेसिफिक बात कर रहा हूँ कि communication जो है स्टूडेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए बहुत जरूरी है। नहीं अगर communication है, नहीं communication गैप अगर आ जा रहा है तो बात समझ ही नहीं पाएंगे ना, और बात नहीं समझ पाएंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे फिर। It allows them to ask questions, participate in class discussions and get feedback from teachers. कुछ टीचर्स होते हैं जिनकी बात आपको समझ ही नहीं आ रही। अच्छा एक बात बताओ, अ, कल ही कोई स्टूडेंट मेरे को बोल रहा था, बात हो रही थी कुछ क्लास की ही बात हो रही थी, तो किसी ने उसे कहा कि तो डाउट्स क्यों नहीं पूछते? उसने बोला बात कुछ तो समझ में आए तब तो डाउट पूछूं मैं। तो बात वही है ना, डाउट भी होने के लिए आप बात को जब तक समझोगे नहीं तब तक आप पूछोगे कैसे? तो डाउट होने के लिए भी आपको समझना होगा और समझने के लिए communication जरूरी है। ठीक है, बात समझ आ रही है? आपको लग रहा होगा सर हर बार वही चीजें बार बार आ रही हैं, नहीं, आपको इसी फॉर्मेट में लिखना है answer. Work, communication is essential for employees to be successful. सीधी सी बात है, हर एम्प्लॉय को, सिर्फ टीम लीड को नहीं, एम्प्लॉयज को भी जरूरी है कि वो सक्सेसफुल होने के लिए, अरे कोई मान के चलो अगर एक्सप्लॉइट ही कर रहा है, कोई मान के चलो कोई लीडर है, बहुत अच्छा कम्युनिकेटर है, वो दोनों तो it can, it swings either ways. वो कम्युनिकेटर बहुत अच्छा है, वो मैनिपुलेट कर सकता है चीजों को, तो वो अपनी टीम को बहुत अच्छा भी ले जा सकता है और बहुत बुरा भी कर सकता है लोगों के साथ, एक्सप्लॉइट भी कर सकता है। जैसे एग्जांपल देता हूँ कि मान के चलो एक टीम है जिसमें जो लीडर है ना वो बहुत कनिंग है और उसे बात बनाना आता है। वो हो सकता है किसी को दस घंटे काम करा के दो हजार रुपए दे रहा हूँ, ठीक है, और वो बंदा चूंकि कम्युनिकेटर अच्छा नहीं है तो वो अपनी प्रॉब्लम समझा नहीं पा रहा है। तो आपको अपने प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, सामने वाले को समझाने के लिए कि what are the grievances that you have, आपको एक अच्छा कम्युनिकेटर होना पड़ेगा। ठीक है, बात समझ आ रही है?
और सिर्फ कम्युनिकेटर नहीं, सीधी सी बात है, मैंने बोला ना, it is closely tied to the way you perform. तो आप परफॉर्म नहीं करोगे, अगर मैं परफॉर्म ना करूं, सपोज करो मैं इस चीज को पढ़ाऊं और अच्छे से ना पढ़ा पाऊं, तो मैं, मैं जहां पे पढ़ा रहा हूं वो भी मेरे को क्यों फिर काम पे रखेंगे। और अगर मैं अच्छे से करा पा रहा हूं तो हो सकता है ना मैं भी चाहूं तो बोलूं कुछ चीजों के लिए, फैसिलिटीज के लिए कि सर मुझे नाश्ता दीजिए, कुछ दीजिए, ये दीजिए, वो दीजिए, मैं तभी तो बार्गेन कर सकता हूं ना। तो आपको बार्गेन करने के लिए कम्युनिकेटर और साथ में डूअर दोनों अच्छा होना पड़ेगा, ठीक है। फीडबैक, चलिए पर्सनल रिलेशनशिप्स, चलिए पर्सनल रिलेशनशिप की बात करें तो it is essential for building and maintaining strong personal relationships. It allows us to share our thoughts and feeling with loved ones, resolve conflict. Conflict resolution की बात वहां नहीं हुई थी, यहां हो रही है, ठीक है। एंड शो सपोर्ट, ठीक है। तो आप अगर पर्सनल रिलेशनशिप में आपको कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के बारे में भी, मैंने पासिंग रेफरेंस में ब्रेकअप की बात करी थी, वो कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की ही बात है, है ना। आप अपने पार्टनर के साइकोलॉजिकल नीड्स को समझो, मेंटल नीड्स को समझो कि वो किस समय क्या चाह रहा है। और ऐसे, ऐसा जरूरी नहीं है कि you have to be psychologist for that. आप ऑब्जर्व करो, बिना ऑब्जर्व किए आप अच्छे कम्युनिकेटर हो नहीं सकते। और फिर जो है कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उसको उस हिसाब से रिजॉल्व करो, है ना। Overall communication is an essential skill for success in all areas of our lives. It allows us to connect with others, learn and grow and achieve our goals. ये communication का काम है, ठीक है। क्या करना, तो ये इसेंशियल स्किल है for success in all areas of our lives. और ये क्या करता है हमें, it allows us to connect with others, दूसरों के साथ कनेक्ट करने में, learn and grow and achieve our goals. जब आप किसी के साथ कनेक्ट कर पाओगे, आपको अच्छा होना है तो लोगों के बीच जाना होगा, बात समझे, लोगों से इंटरेक्ट करना होगा। जब आप लोगों से इंटरेक्ट करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली ग्रो करेंगे, है ना। आप जाकिर खान को तो देखते ही होगे, सारे लोग, लोगों ने देख रखा होगा, स्टैंड अप कॉमेडी सख्त लौंडा। तो मैं कुछ इंटरव्यूज देख रहा था तो उसमें उन्होंने एक बहुत अच्छी बात बोली थी कि मैं ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलता हूँ, बातें करता हूँ, और उससे जो है ना एक पैटर्न समझ में आता है कि ये लोग जो है इस तरह से काम कर रहे हैं। तो जब तक आप वो काम करोगे नहीं तब तक आप ग्रो नहीं करोगे। और दैट इज द रीजन कि वो आज के डेट में इतना सक्सेसफुल हो रहा है, बिकॉज वो अच्छा कम्युनिकेटर है। बात समझ आई ना? तो वही है, और जब तक आप ग्रो करोगे, लर्न करोगे, तभी आप अपने गोल्स को अचीव करोगे। तो अभी के लिए हम इतना ही छोड़ते हैं। हमने अभी तक क्या-क्या कवर कर लिया है देखते हैं एक बार। हाँ, इंट्रोडक्शन कर लिया और इंपॉर्टेंस हमने अभी तक कर लिया है। अब नेक्स्ट क्लास में चलेंगे हम एलिमेंट्स की तरफ, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।